Good morning students, welcome to the global world. आज के सेशन को यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर plants के बारे में, पौधों के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो जितने भी स्टूडेंट चैनल पर न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरीके से वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और WhatsApp GROUP में जुड़ने के लिए आप मैसेज कर सकते हैं 8770803840, इस पर व्हाट्सएप करके आप WhatsApp GROUP में भी ऐड हो सकते हैं। ठीक है, ईवीएस के आपके कंप्लीट नोट्स अवेलेबल है, CDP का complete video classes plus question series available है, मैथ्स pedagogy के आपके कंप्लीट नोट्स अवेलेबल है। तीनों ही सब्जेक्ट की आप बिल्कुल एक अच्छे तैये-, तरीके से तैयारी करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप करके सारी जानकारी कोर्स से रिलेटेड प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, जो हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं यही सारी चीज़ें आप कोर्स में भी प्राप्त कर सकते हैं। मात्र थ्री हंड्रेड रुपीज़ में आप कंप्लीट ईवीएस के कोर्स को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। बात करते हैं आज के सेशन की। सेशन में जैसे कि इससे पहले plants पर हम लोग एक सेशन कंप्लीट कर चुके हैं जिसमें हम लोगों ने पौधों के भागों के बारे में देखते हुए जड़ के बारे में डिस्कस किया था, तने के बारे में डिस्कस किया था, राइट। जड़ में जैसा हमारा मुसला जड़ होती है, रेशेदार जड़ें होती है, मूलांकुर होते हैं, इन सब के बारे में कल के सेशन में डिस्कशन हो चुका है। तो यदि आप ये सेशन पहली बार देख रहे हैं तो इस सेशन को कंप्लीट करने के बाद आप प्रीवियस सेशन को भी जाकर विजिट कर सकते हैं, राइट। ऊपर आई बटन पर क्लिक करके या फिर प्लेलिस्ट में जाकर आप पूरा ही सेशन विजिट कर लें। ठीक है, आज हम लोग यहाँ पर पत्ती के बारे में पढ़ेंगे, कायिक जनन के बारे में पढ़ेंगे और फूलों के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे और इसका Quiz कंप्लीट करेंगे कि किस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछे जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। कल के सेशन में जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे रूट से रिलेटेड, जड़ों से रिलेटेड, वो हम लोग यहाँ पर कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे कायिक जनन को, राइट। कायिक जनन क्या होता है या फिर डेफिनेशन क्या होती है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की। तो यहाँ पर पौधों के कायिक भाग जैसे जड़ हो सकता है, पत्ती हो सकता है, शाखा हो सकता है, इन सभी से यदि वापस से नए पौधों का जन्म होता है तो इस प्रक्रिया को वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या फिर कायिक जनन की प्रक्रिया बोला जाता है। क्या समझ में आया इसे पढ़कर कि कायिक भाग, जैसे कायिक भाग कौन-कौन से हो सकते हैं, जड़ से नए पौधों का जन्म होता है, डेफिनेटली होता है, पत्ती से भी हो सकता है, लाइक पत्थर चट्टा आपने नाम सुना होगा, यहीं से वापस से नए पौधे जन्म ले लेते हैं। शाखा की बात करेंगे, ब्रांचेस, हम लोग यहाँ यदि बात करें बैंयन ट्री की तो वहाँ से भी वापस से नए पौधों का जन्म हो जाता है। तो यदि यहाँ से किसी अलग भाग का जन्म होता है तो वो कायिक जनन की प्रक्रिया यहाँ पर कहलाती है। अब ये दो प्रकार से हो सकते हैं, इसके दो भाग होते हैं। सबसे पहला होता है प्राकृतिक कायिक जनन, नेचुरल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। पौधों में स्वयं में होने वाले कायिक जनन की प्रक्रिया को यहाँ पर, मतलब खुद से यदि उत्पन्न हो रहे हैं तो इसे यहाँ पर प्राकृतिक कायिक जनन बोला जाएगा। ठीक है, और कायिक जनन हमने पढ़ ही लिया है कि पौधे के किसी भी भाग से पेड़ बनना या नए पौधे का उत्पन्न होना कायिक जनन कहलाता है। प्राकृतिक रूप से हो रहा है, नेचुरल वे में हो रहा है, तो ये जनन हो रहा है। इस प्रकार की प्रक्रिया को प्राकृतिक कायिक जनन यहाँ पर कहा जा सकता है। ठीक है, अब यदि हम लोग बात करें, अब प्राकृतिक कायिक जनन जड़ों के द्वारा हो सकता है, मतलब नेचुरली जड़ों के माध्यम से नए पौधे उग सकते हैं, पत्तियों के माध्यम से नए पौधे हो सकते हैं, भूमिगत तनों के माध्यम से, क्योंकि तना क्या है, भूमि को लगेगा और वापस से वो नया पौधा बनकर उग जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जड़ों के द्वारा। सतावर हो गया, डहलिया हो गया, शकरकंद हो गया, परवल हो गया, ये आदि कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिनकी जड़ों पर अपस्थानिक कलिकाएं निकल कर आती है। ठीक है, अब ये क्या करेगी, यह वापस से अनुकूल वातावरण में रहकर वापस से नए पौधे को यहाँ पर विकसित कर देती है। ठीक है, आगे यदि बात करें पत्तियों के द्वारा कैसे होता है, तो अजूबा, बिगोनिया आदि की पत्तियों पर अपस्थानिक, मतलब इनकी पत्तियों पर ही कुछ इस प्रकार की कलिकाएं पाई जाती है जो वापस से क्या करती है, नए पौधे को जन्म यहाँ पर दे सकती है। ठीक है, इनको पर्ण कलिकाएं कहते हैं। पर्ण मतलब पत्तियां ही होता है, पत्तियों पर ही कली जन्म ले लेती है। अनुकूल परिस्थितियां जब यानी इन्हें मिल जाती है तो ये वापस से विकसित होकर एक नए पौधे को जन्म दे सकती है। भूमिगत तनों की बात करेंगे तो अदरक का प्रकंद हो गया, आलू का कंद, अरबी का घन कंद, फर्न का प्रकंद, प्याज और लहसुन के शल्क कंद से अनुकूल वातावरण में अपस्थानिक कलिकाएं विकसित होकर नए पौधे बना देती है। यदि आपने देखा होगा काफ़ी समय से हमारे घर में प्याज वगैरह रखा हुआ है, आलू वगैरह रखा हुआ है, तो उस पर वापस इस प्रकार की कलिकाएं विकसित हो जाती है। यदि आपने उन्हें ज़मीन में लगा दिया, मतलब एक अनुकूल वातावरण दे दिया, तो वो वापस से नए पौधे को यहाँ पर अपना जन्म दे देगी। ठीक है, तो तीन प्रकार से, तीन अलग-अलग वे में हम लोग यहाँ पर प्राकृतिक जनन करवा सकते हैं, जड़ों के माध्यम से, पत्तियों के द्वारा और भूमिगत तनों के द्वारा। तीन अलग-अलग माध्यम से यहाँ पर कायिक जनन करवाया जा सकता है। वो तो बात हो गई प्राकृतिक की। अब यदि हम लोग बात करें कृत्रिम कायिक जनन की, आर्टिफिशियल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की यदि हम लोग बात करें तो मनुष्य के द्वारा अनेक प्रकार से किए जाने वाले कायिक जनन को कृत्रिम कायिक जनन या फिर प्रवर्धन यहाँ पर बोला जा सकता है, प्रपोगेशन यहाँ पर बोला जा सकता है। मनुष्य अपने लाभ के लिए प्राकृतिक कायिक प्रवर्धनों के आधार पर कृत्रिम कायिक प्रवर्धन द्वारा अपनी इच्छा के अनुसार पौधे विकसित करने का प्रयास कर सकता है। ठीक है, तो ये किसकी बात हो गई, यहाँ पर बात हो गई हमारी कृत्रिम कायिक। अब ये कितने प्रकार से हो सकता है, कृत्रिम कायिक जनन हमारा चार प्रकार से हो सकता है। अभी तो हमने प्राकृतिक की बात करी थी, राइट। अब यदि हम लोग बात करेंगे कृत्रिम कायिक जनन की तो ये चार प्रकार से हो सकता है। अब वो कौन-कौन से चार प्रकार होंगे, सबसे पहला जो प्रकार होगा वो पहला प्रकार होगा हमारा कलम लगाने का, यानी कि कटिंग करने की बात यहाँ पर की जा रही है। ठीक है, अब कैसे, जैसे कि हम लोग एग्जाम्पल देख सकते हैं, गुलाब, गन्ना, गुड़हल, अंगूर आदि के पौधों को इस विधि के द्वारा उगाया जा सकता है। यदि आप चाहते हैं कि आपके घर में गुलाब उगे तो ऐसा नहीं कि आप उसको आ, मतलब किसी भी पेड़ की कलम करके भी आप उसको लेकर आ सकते हैं। ठीक है, तिरछा काट कर आप उसको लाकर ला सकते हैं। ऐसा नहीं होगा कि आपको पूरा उसको जड़ समेत या बीज से उगाना होगा, इसको आप कलम करके उगा सकते हैं। गन्ने को भी इस तरीके से उगाया जा सकता है, गुड़हल को आप उगा सकते हैं, अंगूर को आप उगा सकते हैं आदि को इस विधि के द्वारा आप यहाँ पर उगा सकते हैं। पुराने पौधों की परिपक्व कोशिकाओं को काटकर भूमि में तिरछा गाड़ दिया जाता है। सेम इसी तरीके से यदि आप गन्ना खाते हैं तो उसको भी यदि आपने तिरछा गाड़ दिया है तो वो उग जाएगा। इन शाखाओं पर कुछ कक्षस्थ कलिकाएं अवश्य होनी चाहिए, कुछ इस प्रकार की कलिकाएं होनी चाहिए जो वापस से एक पूरे पौधे को जन्म देने में उसकी सहायता करे। ठीक है, तो ये पहला ऑप्शन हो गया हमारे पास कलम लगाना। इसको एक आर्टिफिशियल मेथड बोला जा सकता है, कृत्रिम विधि बोला जा सकता है। दूसरी जो विधि होती है वो दाब लगाने की होती है, लेयरिंग करने की होती है। अब इसमें जो एग्जाम्पल हमारे सामने हो सकते हैं वो सेब का हो सकता है, नाशपाती हो सकता है, और क्या क्या हो सकता है, चमेली हो सकता है, नींबू हो सकता है आदि में शाखाएं काफ़ी ज़्यादा कठोर होती है, अतः सरलता से कम, कलम के रूप में ये प्रवर्धित नहीं हो सकते। मतलब इनको तिरछा काट कर एक कलम बनाना मुश्किल काम होगा यहाँ पर। इसलिए पौधे पर लगे लगे ही शाखा के कुछ भाग को छीलकर शाखा को भूमि में दबा देते हैं। बाद में इसी भाग से क्या होता है, अपस्थानिक जड़ें निकल आती है। इसके पश्चात इस भाग को मुख्य पौधों से काटकर अलग कर लिया जाता है और अलग स्थान पर इसको रोप दिया जाता है, मतलब वो उगा दिया जाता है। वो वाली बात यहाँ पर की जा रही है। दाब लगाने में क्या किया जाएगा, ये एक नई प्रोसीजर आप यहाँ पर सीखते हैं। पौधों पर लगे लगे ही शाखा के कुछ भाग को छीलकर, हम लोग क्या कर रहे हैं, पौधों पर लगा हुआ है तो उस शाखा का हमने क्या करा है, थोड़ा सा भाग छीलकर वहीं पर उसको मिट्टी में दबा दिया है। इसको बोलते हैं लेयरिंग करना है, फिर दाब लगाने की प्रोसेस, जब तक कि उस पर जड़ें नहीं निकल कर आ जाती। जैसे ही जड़ें निकल कर आ गई है, मतलब कि एक अनुकूलित परिस्थिति बन चुकी है, तो उसको वहाँ से अलग कर कर किसी दूसरे स्थान पर उगाना है तो हम लोग उगा सकते हैं। ये प्रोसेस हो गई पूरा कलम तिरछा काटने की, और ये प्रोसेस हो गई हमारी दाब लगाने की। तीसरी जो प्रोसेस होती है वो गुटी लगाना होता है। गुटी लगाना क्या होता है, यह वायु में दाब लगाने के समान है। किसी शाखा को छीलकर खादयुक्त मिट्टी में लेप दिया जाता है, इसके ऊपर टॉट इत्यादि लपेटकर सूतली से बांधकर छोड़ दिया जाता है। गुटी को हर समय नम बनाए रखना, मतलब हल्का सा नमी उसके अंदर होना, गीलापन होना आवश्यक है। शाखा में गुटी के अंदर कुछ दिन बाद अपस्थानिक जड़ें निकल कर आ जाती है। अब इसे मुख्य पौधे से काटकर अलग करके मृदा में रोप दिया जाता है। जैसे कि इससे पहले वाली लेयरिंग वाली प्रोसेस देखी थी तो वहाँ पर हम लोग इसको भूमि में दबा रहे थे, लेकिन यहाँ पर भूमि में ना दबाते हुए हवा में ही, मतलब हम लोग बोल सकते हैं जहाँ पर वो पेड़ लगा हुआ है उसकी जो ब्रांच है वहीं पर हम लोग उसको छील कर वहीं पर खाद लगा देते हैं। मान लो हमारा ये नींबू का या कोई भी पेड़ यहाँ पर हो गया, ठीक है, कुछ इस तरीके से आप समझ सकते हैं, ये पेड़ हो गया, तो यहाँ पर इस ब्रांच निकल रही है तो इस ब्रांच को ही हमने थोड़ा सा यहाँ से छील दिया है, मतलब इस ब्रांच को बोल सकते हैं इस पेड़ से थोड़ा सा काट दिया है, जुड़ा हुआ अभी भी रहेगा, थोड़ा सा हमने यहाँ पर काट दिया है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहीं पर हमने खाद मिट्टी डाल दिया ताकि यहीं से इसमें जड़ें निकलना स्टार्ट हो जाए। अब जैसे ही हल्की हल्की सी जड़ें निकलना स्टार्ट हो जाती है, मतलब ये उगने के काबिल हो चुका है, फिर हम लोग इसको यहाँ से काट देते हैं। थोड़े समय इसको नमी में रखना और इस तरीके से सुतली में बांध कर रखना आवश्यक होता है, ठीक है, ताकि नमी यहाँ पर बनी रहेगी। जैसी उससे जड़ें निकलेगी उसको अलग करके हम लोग कहीं और पर उगा सकते हैं। तो ये गुटी लगाने की प्रोसीजर हो गई। उसके बाद कशारोपण की प्रोसेस बोलेंगे, वीव ग्राफ्टिंग की प्रोसेस यदि बोलें तो घटिया पौधे को तिरछा कलम की भांति काट लिया जाता है, इसे स्कंद कहा जाता है। अच्छी जाति के पौधे से एक शाखा या कलम को इस प्रकार की तिरछी काट कर मिलान करने से इसके साथ जोड़ दिया जाता है तथा डोरी आदि से कसकर बांध दिया जाता है। मोम पिघलाकर इस पर लेप कर दिया जाता है। कुछ दिन बाद स्कंद तथा सियान कलम परस्पर जुड़ जाती है। अब देखो कुछ बहुत ही अच्छे क्वालिटी के पौधे होते हैं।
और कुछ ख़राब क्वालिटी के पौधे होते हैं। तो हम लोग उससे एक नया ही बोल सकते हैं ना, नया ही बीज उत्पन्न करना चाहते हैं, नया ही पौधा उगाना चाहते हैं, तो हम लोग यहाँ पर व्हिप ग्राफ्टिंग की प्रोसेस कर सकते हैं। एक कम क्वालिटी का और एक अच्छी क्वालिटी का पौधा यदि हम दोनों ने मिला दिया, उन दोनों को जोड़कर रखा हुआ है, ठीक है, दोनों को तिरछा काट कर मिलान करके जोड़ दिया, डोरी से कसकर बांध दिया, उसके ऊपर मोम का लेप लगा दिया है ताकि वो दोनों अच्छे तरीके से जुड़ जाए, तो ये दोनों कलम आपस में जुड़ जाएगी और उसके बाद आप उसे जहाँ उगाना चाहें वहाँ पर उगा सकते हैं। तो ये कृत्रिम तरीके की चार अलग अलग स्टेप्स होती है, जिसमें सबसे पहले हमने देखा कलम लगाना, दूसरी दाब लगाना, तीसरा बूटी लगाना, फोर्थ कशारोपण करना, ठीक है। तो ये कृत्रिम तरीके की प्रोसेस हो गई। उसके बाद यदि हम लोग देखें कि कायिक जनन का महत्व क्या है, मतलब क्यों करना पड़ रहा है, तो नए पौधे जो होंगे कम समय में उग जाएंगे, ठीक है। यदि हम चाहेंगे तो हमको उसका बीज डालकर उसका जड़ उगना और पूरी प्रोसेस कंप्लीट होने के बजाय हम लोग जल्दी ही यहाँ पर कम समय में नए पौधों को उत्पन्न कर सकते हैं। नए पौधे मात्र पौधे की तरह ही होते हैं, इसमें कोई विभिन्नता नहीं आएगी। अनेक जंगली और बेकार पौधों को क्रमिक कायिक जनन के द्वारा नए और उपयोगी पौधों में बदला जा सकता है। लाइक हमने देखा अभी घटिया क्वालिटी के पौधे, उसको किसी अच्छी क्वालिटी के साथ मिला दीजिए तो वो भी अच्छे से यहाँ पर ग्रो कर जाते हैं। पौधे नए वातावरण से कम प्रभावित होते हैं। बीज से उत्पन्न होने वाले नवोद्भिद पौधे पर वातावरण का प्रभाव पड़ता है। मतलब कि जब उस एक बीज आप लेंगे, उसको उगाएंगे तो किस प्रकार का वातावरण है, किस प्रकार की मिट्टी है, किस प्रकार का नमी उसको दी जा रही है, वो सारी चीज़ें मैटर करेगी। लेकिन इसमें इतना नहीं करता क्योंकि ऑलरेडी उसका जन्म पौधे के साथ हो चुका है, बस थोड़ा सा एक अनुकूलित वातावरण देना है, तो नए वातावरण में कम प्रभावित होंगे क्योंकि ऑलरेडी वो रह चुके हैं इतने समय तक उस पौधे के साथ, उससे काट कर अलग करना है हमें बस। हानियाँ भी होती है, नुकसान भी होते हैं। तो नए पौधे के मात्र पौधे के आसपास उगने से भूमि, जल, खनिज, प्रकाश, वायु आदि के लिए पौधों में संघर्ष अधिक हो जाता है, ठीक है। कायिक जनन से पौधों की प्रजनन शक्ति थोड़ी यहाँ पर कम हो जाती है। विभिन्नता के अभाव में कई सारी जातियाँ जो है यहाँ पर संघर्ष नहीं कर पाती है, विकसित नहीं हो पाती है, ठीक है, वो अच्छे से विकसित यहाँ पर नहीं हो पाएगी। तो ये कुछ ड्रॉबैक्स हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के। अब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं पत्ती की। पत्ती के बारे में क्या-क्या चीज़ें बताई गई है, लीव्स के बारे में क्या-क्या चीज़ें बताई गई है। तो पत्ती पौधे का एक महत्वपूर्ण भाग होगी। महत्वपूर्ण क्यों होती है? क्योंकि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया इसी के द्वारा कंप्लीट होनी है। यह आकार में चौड़ी, चपटी व हरे रंग की होती है। इसके चौड़े भाग के मध्य में कोशिका होती है, जिसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। मध्य भाग में कोशिका होती है जिससे अनेक शिराएं निकलती है, जिससे कई सारी ये जो बना रहे हैं हम लोग पिंक कलर में, ये सारी इसकी शिराएं हैं। मध्य भाग में एक कोशिका है और इससे कई सारी शिराएं यहाँ पर निकलती है, सारी शिराएं निकल रही है दोनों ही साइड में इक्वली, ठीक है। उसके बाद क्या बोला गया, पत्तियां किससे जुड़ी हुई रहती है, जैसे कि कल हमने तने के बारे में पढ़ा था, तो पत्तियां जो है तने की पर्व संधि से उत्पन्न होती है। पत्तियों के द्वारा पौधों में प्रकाश संश्लेषण, वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया आदि यहाँ पर कंप्लीट होती है, क्योंकि आपने देखा होगा इस पर छोटे-छोटे से रोम छिद्र पाए जाते हैं जो वाष्प को यहाँ पर उत्सर्जित करते हैं अपने फोटोसिंथेसिस प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद। पत्तियों को पौधों का रसोई घर माना जाता है, किचन माना जाता है। पत्तियों का वह भाग जो तने से जुड़ा होता है पर्णवृंत कहलाता है। जो तने से जुड़ा हुआ रहेगा ये भाग क्या कहलाता है, पर्णवृंत कहलाता है।
पत्ती के चपटे हरे भाग को फलक ब्लेड कहा जाता है, जो इसका कॉर्नर होगा, चौड़ा जो पतला भाग होता है उसे इसका ब्लेड कहा जाता है। पत्ती की रेखांकित संरचनाएं जो होती है इसका शिरा कहलाएगी। ये जो रेखांकित संरचनाएं आप देख पा रहे हैं ये क्या कहलाती है, ये इसकी शिराएं कहलाती है, जो अलग अलग डिज़ाइन में हो सकती है, ठीक है। लाइक आपने नीम के पत्ते पे देखा होगा तो कुछ इस तरीके की डिज़ाइन होती है, तो अलग अलग डिज़ाइन इन पर पाई जा सकती है। मध्य की मोटी शिरा एवं शिराओं के द्वारा बनाई गई डिज़ाइन को शिरा विन्यास यहाँ पर कहा जाता है। तो ये पूरा इसका शिरा विन्यास होगा, है ना। ये पूरा क्या हो गया, इसका शिरा विन्यास हो गया, डिज़ाइन हो गई। ये इसकी कोशिकाएं हो गई और ये क्या हो गई, इसकी सारी शिराएं हो गई, ठीक है। तो पत्ती में जो जो भी चीज़ें होती है वो हमने यहाँ पर पढ़ ली। ये इसका पर्णवृंत होगा, ये इसकी शिरा, ये पूरा जो ये शिरा विन्यास है, ये इसकी कोशिका है और ये इसकी शिराएं होगी। और ये जो कॉर्नर वाला जो भाग होगा उसे यहाँ पर ब्लेड बोला जाता है, फलक यहाँ पर बोला जाता है, ठीक है। और कहाँ से उत्पन्न होते हैं, पर्व संधि से, तने की पर्व संधि से पत्तियाँ उत्पन्न होती है, ठीक है। ये पत्ती के बारे में सारी बातें हो गई। इसके आगे हम लोग यहाँ पर बढ़ेंगे। अब इसके कार्य क्या होते हैं, किचन क्यों कहा जाता है इसे, तो ये फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस कंप्लीट होता है, क्योंकि जैसे हमारे किचन में खाना बनता है वैसे ही इनका खाना जो है पत्तियों के ऊपर बनता है, पत्तियों से ही बनता है, तो इसीलिए यहाँ पर इन्हें किचन बोला जाता है। ये पत्ती का मुख्य कार्य होता है। इस कार्य में पत्ती कार्बन डाइऑक्साइड और जल की सहायता से पर्णहरिम यानी कि क्लोरोफिल तथा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बनिक भोजन का निर्माण करती है। क्वेश्चन आपसे बना था कि निम्नलिखित में से फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में किसका प्रयोग नहीं होता है। ऑप्शन में आपका सी ओ टू था, ऑप्शन में आपका वाटर था, ऑप्शन में आपका यहाँ पर क्लोरोफिल था, ऑप्शन में आपका ऑक्सीजन था। तो किसका प्रयोग यहाँ पर नहीं किया जा रहा है? आप देखो सी ओ टू है, जल है, है ना, उसके बाद आपका क्लोरोफिल है, लेकिन कौन नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, तो इसमें ऑक्सीजन का रोल नहीं होता है, ठीक है। कौन सी प्रोसेस में, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में। अब ये भोजन तथा जल संग्रह करने का कार्य करती है। अनेक पौधों की पत्तियों में भोजन तथा जल संचित हो जाता है, जिसके कारण वह मांसल और मोटी हो जाती है, जैसे प्याज और लहसुन की पत्तियाँ आपने देखी होगी, वो काफ़ी मोटी होती है, क्योंकि वो क्या करती है, अपने भोजन का संग्रह कर लेती है। वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया की बात करेंगे तो वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया में रंध्र द्वारा जल को भाप रूप में बाहर निकालती है। वाष्पोत्सर्जन पत्तियों के अंदर जो छोटे-छोटे से छिद्र पाए जाते हैं, यह क्या करती है, जल को भाप के रूप में यहाँ पर बाहर निकालती है, ठीक है। तो ये वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया भी यहाँ पर कंप्लीट होती है। रक्षा की बात करेंगे तो कुछ पौधों की पत्तियाँ कांटों में बदल जाती है, जो इन पौधों की जंतुओं से रक्षा करती है। आपने देखा होगा नागफनी कैक्टस वगैरह हो गए, और भी बहुत सारे पौधे होते हैं जिनकी पत्तियों पर कांटे होते हैं, जो क्या करती है, बहुत सारे एनिमल्स ऐसे होते हैं जो उनकी पत्तियों को खा जाते हैं, तो वो उनसे उनकी रक्षा करती है, ठीक है। तो पत्तियाँ फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस तो कंप्लीट करती है, भोजन जल संग्रहण का कार्य, वाष्पोत्सर्जन का कार्य, आ, बोल सकते हैं लेस देन वन परसेंट जितना भी आ, पानी जो है वायुमंडल में जाता है उसका लेस देन वन परसेंट भाग जो है अपना पत्तियाँ या पेड़ पौधे अपना योगदान देते हैं, ठीक है। और रक्षा तो ये करती ही है। तो ये चार अलग अलग भाग हो गए पत्तियों के कार्य के।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग यहाँ पर बात करेंगे फूलों के बारे में। तो फूलों के हम लोग भाग बोल सकते हैं, PUNKESAR, स्त्री केसर, बाह्य दल होता है। ठीक है, सबसे पहले यदि हम लोग बात करें बाह्य दल की, तो ये फूल में या पत्तों का बाह्य दल होता है। ये सामान्यतः हरे होते हैं तथा फूल के अंदर वाले भाग की रक्षा करते हैं। इन्हें हरी पत्तियां भी आप यहाँ पर बोल सकते हैं। आपको यहाँ पर ये दिखाई दे रहा होगा बाह्य दल पुंज जिसे नाम दिया गया है। ये क्या करेगा, अंदर से जो फूल उगने वाला है ना उसकी बाहरी रूप में रक्षा करेगा। बेसिकली आप कॉमनली आप इसको देखते हैं ये हरे कलर का पाया जाता है। इन्हें बाहरी पत्तियां भी बोल सकते हैं क्योंकि जैसे जैसे फूल बड़ा होता जाएगा ये थोड़ी इस तरीके से उठती जाएगी। ठीक है, तो इन्हें आप बाहरी पत्तियां बोल सकते हैं। इसका नाम क्या है, बाह्य दल पुंज जिसे यहाँ पर बोला जा सकता है। ठीक है, तो ये फूल बोल सकते हैं कि पत्तों का ये एक प्रकार का बाह्य दल होता है, हरे रंग का होता है, फूल के अंदर वाले भाग की रक्षा करता है और इसे आप हरी पत्ती नाम भी यहाँ पर दे सकते हैं। अगला यदि हम लोग बात करें दल या पंखुड़ी की, तो ये दूसरा भाग है। ये वाला जो आप देख रहे हैं ये इसका दूसरा भाग है, दलपुंज आप इसे बोल सकते हो। ये फूल में पत्तियों का दूसरा चक्र होता है। ये सामान्यतः रंगीन हो सकता है। इन्हें आप लोग रंगदार पत्तियां बोल सकते हैं क्योंकि फूल आपने देखा है कई कलर के होते हैं, तो वो उसका दल पंखुड़ी ही होता है। इनके कारण फूल विभिन्न रंगों के होते हैं या कीटों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं तथा जो पॉलिनेशन की जो प्रोसेस होती है, परागण की जो प्रक्रिया होती है, उसमें अपना योगदान निभाते हैं। आज हम लोग स्वपरागण एवं परपरागण की प्रोसेस को भी समझेंगे क्योंकि उससे भी आपके क्वेश्चन बनते हैं। तो हमने पहला भाग पढ़ लिया, बाह्य दल होता है। दूसरा जो भाग होता है इसका दलपुंज होता है। आगे और भागों के बारे में चर्चा करेंगे। आगे हम लोग जानेंगे PUNKESAR को। यह फूल का नर जनन भाग होता है। ये आपके टोटल दो भाग होते हैं, इसके अंदर एक पुमंग होता है और एक जायांग होता है। अब पुमंग जो होता है वो नर जनन भाग होता है और जो जायांग होता है वो मादा जनन अंग होता है। ठीक है, तो हम लोग यदि यहाँ पर बात करें PUNKESAR की, तो ये फूल का नर जनन भाग होता है। इसकी प्रत्येक इकाई को स्टेमन कहा जाता है। इसके दो मुख्य भाग होते हैं, परागकोश तथा तंतु होते हैं। ठीक है, परागकोश में परागकण उपस्थित होते हैं जो अंकुरित होकर नए युग्मक को उत्पन्न करते हैं। क्या चीज़ यहाँ पर बताई गई है, कौन सा भाग होता है, फूल का नर जनन भाग होता है। हम लोग PUNKESAR की बात कर रहे हैं, मतलब अभी हम लोग जो है इस वाले हिस्से की बात कर रहे हैं, तो अभी हम लोग फोकस करेंगे पूरा इस वाले हिस्से के ऊपर, उसके बाद हम लोग इसको पढ़ेंगे। तो ये जो है PUNKESAR की बात यहाँ पर की जा रही है, तो इसके दो भाग होते हैं। कौन कौन से दो भाग होते हैं, जैसा कि आप चित्र के अंदर देख पा रहे हैं, एक तो परागकोश होता है और दूसरा पुतंतु या तंतु आप इसे बोल सकते हैं। ठीक है, ये पौधे का कौन सा भाग है, नर जनन भाग है। प्रत्येक इकाई जो होती है उसे स्टेमन यहाँ पर बोला जाता है। और ये क्या होते हैं, परागकोश में परागकण उपस्थित होते हैं। इसके अंदर क्या है ये आप देख पा रहे हैं, परागकोश के अंदर क्या उपस्थित होते हैं, परागकण उपस्थित होते हैं जो अंकुरित होकर नए युग्मक को जन्म देते हैं। ठीक है, और ये पुतंतु इसके बाहर वाले भाग को आप यहाँ पर बोल सकते हैं, ये वाला भाग जो इसका पुतंतु है, इस प्रकार की जो नलिकाएं होती है पुतंतु या तंतु यहाँ पर कहलाती है। ये आपका परागकोश है और इन दोनों को मिलकर क्या बोला जाता है, इन दोनों को बोला जाता है PUNKESAR. ठीक है, तो ये चीज़ें हो गई यहाँ पर। परागकोश और तंतु किसके भाग होते हैं? अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाए तो ये PUNKESAR के भाग है। अगर ये नर जननांग में आते हैं या मादा जननांग में आते हैं तो ये नर जननांग में आते हैं। हर करेंगे हम लोग अभी इसके क्वेश्चन, ठीक है। इसे पुमंग कहा जाता है, ये इसे जायांग कहा जाता है, तो इसे पुमंग कहा जाता है, ठीक है। तीन से चार प्रश्न आपके यहीं से क्रिएट हो जाएंगे एक ही साइड से। अब हम लोग मादा जननांग या फिर जायांग या फिर स्त्री केसर की बात करेंगे। स्त्री केसर बायदल के बारे में तो देखो हम लोग पढ़ ही चुके हैं। अभी हमने देखा था कि बाहरी स्ट्रक्चर होता है, पहला इसका भाग होता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर बात करें इस वाले हिस्से की, स्त्री केसर की। यह फूल का मादा जनन अंग होता है, इसकी प्रत्येक इकाई को कार्पल कहा जाता है, ठीक है। इसकी प्रत्येक इकाई यहाँ पर क्या कहलाती है? कार्पल कहलाती है। फूल का सबसे अंदर वाला भाग होता है। अब इसके तीन भाग होते हैं। अब इसके तीन भाग कौन-कौन से हो सकते हैं उनके बारे में देख लेते हैं। सबसे पहला जो भाग होता है उसे हम लोग vartikagra बोलते हैं। ये रहा आपका vartikagra, जो सेंट्रल पॉइंट है इसे vartikagra कहा जाता है। सबसे इनर पार्ट होता है स्त्री केसर में, ठीक है। यह कार्पल का सबसे ऊपर वाला भाग होता है। सबसे ऊपर वाला भाग क्या कहलाएगा? vartikagra यहाँ पर कहलाएगा, ठीक है। अब ये क्या होता है? सबसे फूला हुआ भाग होता है। अब आप इसमें देखिए, सबसे फूला हुआ भाग आपको यही दिख रहा होगा, है ना। सबसे ऊपर का फूला हुआ भाग होता है, इससे चिपचिपा होने के कारण परागकण जो होते हैं इस पर आकर चिपक जाते हैं। अब ये जो परागकण होंगे वो क्या होंगे? इस पर आकर चिपक जाएंगे। अब vartika नली की बात करेंगे तो ये आपकी vartika नली है। ये एक लंबी पतली का नली होती है। बीजांड तक पहुंचने के लिए पराग जो है इसमें से होकर गुजरते हैं, क्योंकि यहाँ पर परागकण को बीजांड तक पहुंचना होगा, ठीक है। तो वो कैसे गुजरेंगे? इस नली के माध्यम से, यानी कि vartika नली के माध्यम से होकर गुजरेंगे, ठीक है। तो ये दो भाग हो गए स्त्री केसर के। सबसे पहला हो गया vartikagra, दूसरा हो गया इसका यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं vartika, और तीसरा जो होता है वो होता है इसका अंडाशय, जैसा कि आप यहाँ पर चित्र में देख पा रहे हैं। अंडाशय के बारे में देख लेते हैं। यह कार्पल का सबसे नीचे वाला हिस्सा और फूला वाला हिस्सा होगा। नीचे वाला और फूला वाला हिस्सा होता है, इसमें बीजांड उपस्थित होते हैं, क्योंकि यहाँ से बीजांड यहाँ तक आ चुका है। निषेचन की प्रक्रिया होने के बाद या निषेचन कंप्लीट होने के बाद यह फल में तथा बीजांड जो है बीजों में यहाँ पर परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। निषेचन के बाद ये फल में तथा बीजांड जो होगा बीजों के अंदर यहाँ पर परिवर्तित हो जाएगा। तो ये फूलों का पूरा स्ट्रक्चर हो गया। आप चाहें तो एक बार से और देख लें। फूल के बारे में हमने देखा था PUNKESAR, स्त्री केसर और इस तरीके से। तो सबसे पहला जो हिस्सा होता है इसमें चार चक्र होते हैं। चार चक्र में आप देखेंगे तो सबसे पहला जो होता है बाह्य दलपुंज होता है, इसे हरी पत्तियां आप बोल सकते हैं, जो अंदर आने वाले फूल की रक्षा करता है। दूसरा जो होता है दलपुंज होता है, ये कलरफुल होता है, ठीक है। परागकोण, परागकोश के लिए रिस्पॉन्सिबल फैक्टर इसको यहाँ पर बोला जा सकता है, है ना। तो ये दूसरा भाग हो गया। तीसरे भाग की बात हम लोग यदि यहाँ पर करें, तीसरा भाग आपका PUNKESAR होता है और फोर्थ हिस्सा आपका यहाँ पर स्त्री केसर होता है, या फिर आपसे नर जननांग और मादा जननांग यहाँ पर बोल सकते हैं। अब यहाँ पर हम लोग पुमंग की बात करेंगे तो इसमें दो हिस्से होते हैं। सबसे पहला PUNKESAR होता है, जिसमें परागकोश और पुतंतु आते हैं। परागकोश इस तरीके का हिस्सा होता है, अंकुरित होकर नए युग्मक को जन्म देने का रिस्पॉन्सिबल फैक्टर माना जा सकता है। दूसरा यहाँ पर तंतु होता है जो इससे जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। स्त्री केसर की यहाँ पर बात की जाएगी तो इसमें तीन भाग यहाँ पर होते हैं। vartikagra हो सकता है, vartika हो सकती है और vartika अंडाशय इसको बोला जा सकता है।
vartika की बात यहाँ पर करी जाए तो vartika सबसे ऊपर का फूला वाला भाग होगा, चिपचिपा होता है, ताकि इसी तरीके से यहाँ पर जो है परागकण आकर चिपकेंगे, ठीक है। और vartika नली इसके माध्यम से ये बीजांड तक पहुंचेंगे। तीसरा जो इसका भाग होगा, तीसरा भाग यहाँ पर अंडाशय कहलाता है, ठीक है। कार्पेल का सबसे मोटा फूला हुआ भाग इसको बोल सकते हैं। इसके अंदर बीजांड उपस्थित होंगे। ये फल में तथा बीजांड किसके अंदर विकसित हो जाएगा, बीजों के रूप में यहाँ पर विकसित हो जाते हैं, ठीक है। ये प्रोसेस यहाँ तक कंप्लीट हो गई। बीजों के बारे में हमने पढ़ लिया, फूल के बारे में पढ़ लिया और यहाँ पर पत्तियों के बारे में देख लिया। अब हम लोग देखेंगे जो पॉलिनेशन की प्रोसेस होती है, इनके बीच में डिफरेंस क्या होता है। दो प्रकार की पॉलिनेशन होती है, स्वपरागण होता है, परपरागण होता है, सेल्फ होता है, क्रॉस होता है। तो देखो स्वपरागण की बात करेंगे, स्व से मतलब आप समझ चुके हैं कि खुद ही, अपना खुद से करना, परपरागण मतलब किसी और के माध्यम से करना। तो इसका डिफरेंस एक बार से समझ लो कि इसमें एक पुष्प के परागकण अपने ही पुष्प के vartika पर गिरते हैं, मतलब ये एक पुष्प की अपनी खुद की प्रोसेस है। उसके जो परागकण होंगे जो PUNKESAR में स्थित होंगे वो उसी के vartika पर गिरेंगे और उसी से वापस से नए बीज का जन्म हो जाएगा। मतलब यहाँ पर किसी और जीव का कोई कार्य नहीं है कि वो दूसरे फूल पे से आकर इस पर बैठे, ऐसा कुछ नहीं होगा, ये अपना कार्य खुद से कर लेंगे, ठीक है। इस पुष्प के परागकण अपने ही पुष्प के vartika पर गिरेंगे और वो वापस वहाँ पर अंडाशय तक पहुँच जाएंगे, ठीक है। पहली स्टेप कंप्लीट है। अब इसमें क्या होता है, परपरागण की यदि हम लोग बात करें तो इसमें क्या होता है, इसमें एक पुष्प के परागकण अपनी ही जाति के किसी अन्य पुष्प के vartika पर जाकर गिरते हैं, ठीक है। तो ये दोनों के अंदर पहला डिफरेंस हो गया। अब दूसरा डिफरेंस देखो कि दूसरा डिफरेंस यहाँ पर क्या बोल रहा है, इसमें किसी साधन अथवा माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, मतलब कि कोई और जीव या कीट आकर इस प्रक्रिया को कंप्लीट करेगा, आवश्यकता नहीं है, खुद ही हो जाएगा। इसमें साधन अथवा माध्यम जैसे वायु जल की आवश्यकता हो सकती है। तीसरा पॉइंट देखें तो यह क्रिया केवल द्विलिंगी पुष्पों में ही संभव है। अब ये वाली परपरागण की जो क्रिया है ये दोनों ही पुष्पों में हो सकती है, मतलब एक लिंगी में भी हो सकती है और द्विलिंगी जो पुष्प है दोनों ही पुष्पों के अंदर क्रॉस पॉलिनेशन हो सकता है, लेकिन सेल्फ पॉलिनेशन जो है केवल द्विलिंगी पुष्पों में ही संभव हो सकता है। ये सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस है, याद रखेंगे। इसमें पुष्प छोटा होता है तथा पुष्प के लिए रंग, सुगंध तथा मकरंद की आवश्यकता नहीं होती। इस प्रकार के पुष्प में आप रंग, सुगंध और मकरंद नहीं देखेंगे, ठीक है, क्योंकि इनका देखो पॉलिनेशन जो है खुद से ही हो रहा है, इसमें कोई भी जीव आकर बैठे या फिर हवा जल के माध्यम से वो वैसी वाली स्टेप होना आवश्यक नहीं है। इसमें पुष्प बड़ा होगा, ये कीटों को आकर्षित करेगा, तभी तो पॉलिनेशन की प्रोसेस कंप्लीट होगी, ठीक है। कीटों को आकर्षित करने के लिए काफ़ी चमकीला होता है, भड़कीला हो सकता है, रंगीन हो सकता है, सुगंधित और सुगंध युक्त पौधा इसको हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं, सुगंधित फूल यहाँ पर बोला जा सकता है बेसिकली इसको, ठीक है। तो समझ में आया स्वपरागण परपरागण क्या होते हैं। अपने ही पुष्प से कर लेंगे, किसी और की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसमें पानी, जल और कीटों की आवश्यकता हो सकती है क्रॉस पॉलिनेशन के लिए, ठीक है। ये द्विलिंगी पुष्पों में ही संभव है, ये दोनों में संभव है। इसमें पुष्प छोटा होगा, कोई खुशबू, रंग, सुगंध आप नहीं देखेंगे। इसमें ये सारी चीज़ें होना आवश्यक है, तभी तो कीट इसकी ओर आकर्षित होंगे, तभी तो क्रॉस पॉलिनेशन कंप्लीट हो पाएगा, राइट। तो ये डिफरेंस हो गया स्वपरागण और परपरागण के अंदर। और भी यदि आपका इंटरेस्ट, अ, है इस चीज़ के अंदर कि नहीं और अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि इसमें कई सारी प्रोसेस होती है, लाइक निषेचन की प्रक्रिया है, भ्रूण किस प्रकार से बनता है, कई सारी प्रोसेस होती है। तो ये आप देख सकते हैं क्लास सिक्स्थ की बुक से लिया गया है। क्लास सिक्स्थ में आप देख सकते हैं इसको साइंस की बुक में, और क्लास ट्वेल्थ में भी आप इसको देख सकते हैं। दोनों ही जगह सेम थ्योरी आपकी अवेलेबल है। क्लास ट्वेल्थ में और डीप में मिल जाएगा और क्लास सिक्स में आपको कुछ बेसिक की चीज़ें यहाँ पर मिल जाएगी। एमपी बोर्ड या एनसीईआरटी दोनों ही बुक में आप सेम चीज़ों को देख पाएंगे, ठीक है। तो और डीप में यदि आपको पढ़ने की इच्छा है तो आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। चलो अब कुछ वन लाइनर Quiz और कुछ एमसीक्यूज़ हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं, तो जो भी चीज़ें आज हमने पढ़ी है उसका एक रिविज़न यहाँ पर हो जाएगा। ऐसे दो पुष्पों के नाम लिखिए जिनमें से प्रत्येक में संयुक्त और अलग-अलग पंखुड़ियाँ पाई जाती है। तो देखो इसमें पंखुड़ियों के प्रकार अलग-अलग होते हैं। जैसे कि आप सभी परिचित हैं गुलाब के फूलों से, तो गुलाब के फूलों में जो पंखुड़ियाँ है ना, आप एक एक पंखुड़ी तोड़ सकते हैं। जैसे कि आपने मूवीज़ में देखा होगा, he loves me, he loves me not, है ना, वो वाली चीज़ें कि एक एक पत्तियाँ यहाँ पर टूटती है, है ना। तो जो बोल सकते हैं कि अलग-अलग पंखुड़ियाँ किसमें पाई जाती है, गुलाब और सरसों का पौधा ऐसा होता है कि जिसमें आप अलग-अलग पंखुड़ियों को देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन यदि हम लोग बात करेंगे संयुक्त पंखुड़ियाँ, संयुक्त पंखुड़ियाँ मतलब कि वो जो चारों पंखुड़ियाँ हैं ना, वो कुछ इस तरीके से जुड़ी हुई पाई जाती है और ये इस प्रकार का फूल यहाँ पर रहेगा। इसमें धतूरा हो सकता है, सदाबहार हो सकता है, ठीक है। इसमें एक सारी पंखुड़ियाँ क्या है, चारों ही पंखुड़ियाँ एक दूसरे से जुड़ी हुई रहती है, ठीक है। एक को तोड़ने जाओगे तो दूसरी डेफिनेट सी बात है टूट जाएगी यहाँ पर, राइट। तो अगर आपसे ये प्रश्न पूछ लिया जाए कि संयुक्त पंखुड़ियों का एक एग्जाम्पल है तो धतूरा और सदाबहार, और बाकी आपने बहुत सारे पुष्प देखे ही हैं जिसमें अलग-अलग प्रकार से पंखुड़ियाँ होती है कि एक को तोड़ने पर दूसरी नहीं टूटती है। चलो, और जैसे कि कल हम लोगों ने बात करी थी रेशेदार और, अ, जड़ के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि यदि किसी पौधे की जड़ रेशेदार हो तो उसकी पत्ती का शिराविन्यास किस प्रकार का होगा। रेशेदार कैसी होती है, इस प्रकार की जड़ें होती है। देखो ये हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं या फिर इसको पढ़ने का रीज़न क्या है, क्योंकि एनसीईआरटी की बुक में एक प्रकार का एक्सपेरिमेंट दिया गया है पेडागोजिकल इश्यूज़ के अंदर टीचर्स के लिए कि बच्चों को यदि जानना है कि लाइक उनके सामने गेहूं है, धनिया है, चने का पेड़ है, सरसों का पेड़ है, इनकी जड़ें कैसी होगी, तो क्या वो उसको पूरा उखाड़ कर देखें? नहीं, वो कैसे पता कर पाएंगे, उनकी पत्तियों के माध्यम से पता कर पाएंगे। अभी आपने पत्ती की पूरी संरचना देख ली, राइट। अब इसको समझते हैं कि यदि किसी पौधे की जड़ रेशेदार होती है तो उसकी पत्ती का शिरा विन्यास कैसा होगा। तो हम लोग देखेंगे कि जिन पौधों की जड़ें रेशेदार होती है, मतलब इस प्रकार की रेशेदार जड़ें पाई जाती है, इन्हीं को बोलते हैं ना रेशेदार जड़ें, तो उसकी पत्ती का शिरा विन्यास जो समांतर शिरा विन्यास होगा, बिल्कुल सामान्य शिरा विन्यास होगा। इस प्रकार की कोशिका होगी और उस पर इस प्रकार की शिराएं निकली हुई होगी, ठीक है। तो ये किस प्रकार का पौधा होगा, रेशेदार।
पौधा होगा। दूसरे की बात करेंगे, यदि किसी पौधे की पत्ती का में जाली का रूपी शिरा विन्यास है, मतलब एक पत्ती बच्चे को दी गई है, मतलब बहुत सारी पत्तियाँ बच्चे के सामने रखी गई है, उसमें से ये एक पत्ती इस प्रकार की है, ठीक है, उसमें जो इसका शिरा रूपी विन्यास है वो कुछ इस तरीके का है, ठीक है, और उसमें जो है छोटी छोटी सी इस प्रकार से जालिकाएं बनी हुई है। जालिका इन द सेंस कि यदि आप उस पत्ते को टच करेंगे तो आपको हल्का हल्का जालीदार, लाइक मकड़ी का जाला आपने देखा है, वो यदि हाथ में आ जाता है तो कैसा फीलिंग आता है, वैसा का वैसा फील आपको यहाँ पर आएगा, क्योंकि इसमें हल्की हल्की सी उभरा हुआ सा हिस्सा होगा, जालियाँ होगी। तो उस प्रकार का जो पौधा होगा वो किस प्रकार का कहलाएगा, मुसला जड़, यानी कि उसकी जो जड़ होगी वो किस प्रकार की होगी, टेप रूट होगी, यानी कि मुसला जड़ पाई जाएगी। क्योंकि किताब के अंदर बच्चों को दिया हुआ है कि आप कुछ पत्तियों के चित्र लाइए और उन पत्तियों को अपने उस पेज के ऊपर चिपका कर देखिए, यदि उस पेज पर इस प्रकार की जालिका रूपी संरचना बन जाती है उस पत्ती के माध्यम से, तो आप समझ जाते हैं कि जो पत्ती आपने प्रयोग करी है उसकी जड़ किस प्रकार की होगी, मुसला जड़ होगी। और यदि जालिका रूपी शिरा विन्यास नहीं बनता है, सामान्य इस प्रकार का शिरा विन्यास बन जाता है, तो इस प्रकार की जड़ें क्या कहलाएगी, इस प्रकार की जड़ें जो है हम लोग बोल सकते हैं जकड़ा जड़ या फिर रेशेदार जड़ यहाँ पर कहला सकती है, ठीक है। आप भी चाहें तो अपने बच्चों के साथ बैठकर ये वाला एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, उन्हें भी कुछ नया सीखने को मिलेगा और आप भी बहुत सारी नई नई चीज़ों को यहाँ पर लर्न करेंगे, राइट। तो इस प्रकार से ये पत्ती वाला आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। पत्ती को पूरा आप एक तरीके से गीला करके उस पर कुछ कलर वगैरह डालकर उसको किसी भी पेपर पर प्रिंट करने की कोशिश करेंगे, है ना, तो वो आपका पूरा देख सकते हैं कि किस तरीके का उसका शिरा विन्यास बनेगा। कुछ और Quiz को हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। पुष्प के विभिन्न भागों में निम्नलिखित में से कौन से भाग यहाँ पर सम्मिलित नहीं होते हैं। यदि पौधों के हम लोग विभिन्न भागों की बात करेंगे तो इसमें कौन सा भाग सम्मिलित नहीं है, बाह्य दल का होना, पंखुड़ी का होना, PUNKESAR का होना या फिर मूलांकुर का होना। आपको पता है कि मूलांकुर क्या होता है, जब एक पौधे का जन्म होता है तो वहाँ बीज से जो बनता है वो उसका मूलांकुर होता है। और हमसे बोला गया है कि पौधे के विभिन्न भागों में कौन सी चीज़ सम्मिलित नहीं है, बाह्यदल डेफिनेटली है, पंखुड़ी होता है, PUNKESAR होता है, स्त्री केसर होता है, लेकिन कौन सा भाग नहीं होगा, मूलांकुर नहीं होगा, क्योंकि ये तो जड़ वाला भाग है, राइट। एक क्वेश्चन और कंप्लीट करेंगे। पत्तियों के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? पत्ती में शिराओं का प्रतिरूप शिरा विन्यास कहलाता है, यह जालिका रूपी अथवा समांतर हो सकता है, बिल्कुल सही बात है, जालिका रूपी भी हो सकता है, समांतर भी हो सकता है, जिसके माध्यम से हम लोग यहाँ पर जकड़ा जड़े और मुसला जड़ों के बारे में पता कर सकते हैं। शिरा विन्यास पाया जाता है उसके ऊपर। पत्ती में पर्णवृंत और फलक पाए जाते हैं, बिल्कुल सही बात है। पत्तियां सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ही मंड का संश्लेषण करती है, स्टार्च का निर्माण करती है, बिल्कुल सही बात है। मतलब चारों ही स्टेटमेंट यानी कि ये तीनों ही स्टेटमेंट आपके यहाँ पर करेक्ट हैं, ठीक है। चलो अगले प्रश्न की बात करेंगे। जालिका रूपी शिरा विन्यास युक्त पौधे की जड़ें कैसी होगी? मतलब कि कोई ऐसी पत्ती है और उसका शिरा विन्यास जो है किस प्रकार का है, जालीदार है, मतलब इस प्रकार की जालियां उभरी हुई है, तो इस प्रकार की जड़ें कौन सी कहलाती है, मुसला जड़ें यहाँ पर कहलाएगी।
ठीक है, और यदि जालिका रूपी शिराविन्यास नहीं पाया जाता है तो इस प्रकार की जड़ें क्या कहलाएगी? समांतर ही होता है। तो इस प्रकार की जड़ें रेशेदार या जकड़ा जड़ हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। अगले प्रश्न की बात करेंगे तो परागकोश और तंतु किसके भाग होते हैं? अभी हमने फूल का पूरा स्ट्रक्चर देखा था, तो परागकोश पुमंग जो होते हैं किसके भाग होते हैं? PUNKESAR के भाग होते हैं। vartika, vartikagra और अंडाशय किसके भाग होते हैं? स्त्री केसर के भाग होते हैं। ठीक है, और ये जड़ वाला हिस्सा हो गया। तो अभी परागकोश और तंतु किसके भाग है? PUNKESAR के भाग है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। vartika, vartikagra और अंडाशय और बीजांड किसके भाग होते हैं? ये चारों के चारों हमारे स्त्री केसर के भाग है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो ये फूलों से आपके कुछ इस तरीके के ही प्रश्न बनते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने पेड़ पौधों से रिलेटेड यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। अब हम लोग नेक्स्ट सेशन में बढ़ेंगे, जीव जंतुओं की तरह स्वपोषी, परपोषी, मृतोपजीवी क्या होते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे, राइट। तो सेशन कैसा लगा कमेंट करके एक बार से ज़रूर से बताएं। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट सेशन में। और WhatsApp GROUP से जुड़ने के लिए आप मैसेज कर सकते हैं double seven zero eight zero three eight four zero पर। Thanks for watching.